हेलो फ्रेंड्स सीरियल गुम है किसी के प्यार में शो में साई वीनू के पक्ष में ऐसा फैसला लेगी जिसे सुनकर हर कोई दंग रह जाएगा हाला कि वे जब अपने इरादे पाकी और विडाट को बताएगी तो उन दौनों के होश उड़ जाएंगे सीरियल में वीनू की कस्टिडी का मामला कोट तक पहुँच चुका है दौनों पक्षो को सुनने के बाद जज बोलेंगे कि वैब बिनायक की बाद सुने बिना कोई फैसला नहीं दे सकते साई और पाकी दौनों इस बात पर राजी नहीं होती हैं जज बोलते हैं कि वीनू का आना ज़रूरी है इसके बाद साई केस वापस ले लेती है विराट साई को ऐसा फैसला लेता देख उसे मन ही मन इंप्रेस हो जाता है हाला कि साई वीनू को सर्च बताने पर अड़ी रहेगी शो में कोट रूम का सीन दिखाई देता है पाकी विराट और साई अपने अपने वकील के साथ मौजूद है जज बोलते हैं कि वीनू को कोट में आने के लिए तयार करना होगा इसके इलावा उसे सब सर्च बताना हो यह सुनकर सई परशान होती है तो नहीं वो नहीं चाहती कि उसके दिमाग पर इन सब बातों का असर पड़े पाकी भी यह सोच कर पर परशान हो जाती कि कहीं ऐसा नहों कहीं वीनू कोट में सई का नाम ना ले दे वह भी जचको मना करती हैं कि अपने बच्चे को यहां नह लेती है विराट और पाकि उसकी बात सुनकर दंग रह जाते हैं दौन उसे घंक्स कहते हैं इसी भराणी और श्वीनी भी वहां पहुत जाती है साई और विराट दौन को बताते रेते हैं कि सै केस वापस ले लिया है वह लोग्क चैक को धन्यवाद कहने पहुते है तो सही बोलती है कि केस वापस लेने का ये मतलब नहीं है कि वे बेटा वापस नहीं लेगी वे विनायक को जल ही सच बता देगी और साथ रहने के लिए मना भी लेगी पाकी और विडाड ये सुनकर परिशान हो जाते हैं विडाड सही को समझाने की कोशिश करता है इस पर सही बोलती है कि वे दौनों बच्चों को एक ही छट के नीचे रखना चाहती है इधर वीनु के स्कूल ना जाने पर उसकी प्रिंसिपल का फोन आता है वे बोलती है कि पढ़ाई को ज्यादा एहमियत देनी चाहिए सही वीनु को फोन करती है लेकिन पाकी उससे बात नहीं करने देती सही सावी से बोलती है कि पाकी वीनु को उससे अलग करने की कोशिश कर रही है लेकिन वे जल सच बता देगी दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूले आप अगर हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली सभी नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल सके तब तक अपना ध्यान दखिए टाट आप बाई बाई